हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। IRFC में अगर हम यहाँ पे देखें तो आज के दिन का सिनेरियो हम डिस्कस करेंगे। फिर यहाँ पे एक एफआईआई का डेटा निकल के आया है जिसने काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें क्रिएट कर दी है मार्केट के लिए, और स्पेशली अगर हम बात करें तो कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स के लिए, तो वो भी हम यहाँ पे देखने वाले हैं। उसका इम्पैक्ट कैसे पड़ेगा वो हम यहाँ पे पूरी तरीके से डिस्कस करेंगे। साथ के साथ दो ऐसे स्टॉक जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो पहले से मैं क्लियर कर देता हूं कि IRFC में आपको बोनस देखने को नहीं मिल रहा है, दो ऐसे स्टॉक हैं जिनमें आपको कॉर्पोरेट एक्शंस देखने को मिलेंगे। तो वीडियो अगर आप लास्ट तक देखोगे आपको सारी इंफॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ जाएगी और कल के मार्केट के बारे में भी आपको चीज़ें पता चल जाएंगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो आज अगर हम यहाँ पे देखें तो IRFC की जो क्लोजिंग हुई है वो एट पार पर देखने को मिली है, यानी कि तैंतीस रुपये पर आपको यहाँ पे जो क्लोजिंग है वो IRFC देते हुए नजर आया है। सेम सिनेरियो आपको यस बैंक में भी देखने को मिला था, एट पार की ही क्लोजिंग है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ओपन आपको तैंतीस रुपये पंद्रह पैसे पर होते हुए नजर आया, तैंतीस रुपये पैंसठ पैसे तक ये आपको हाई बनाते हुए नजर आया, बत्तीस रुपये सत्तर पैसे का लो बनाया है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे in the middle of all this particular levels जो क्लोजिंग है वो आपको देखने को मिली है तैंतीस रुपये की। वहीं अगर हम बात करें पिछले एक महीने के बारे में तो पिछले एक महीने में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बत्तीस परसेंट के आसपास के रिटर्न्स आपको मिलते हुए नजर आए हैं, यानी कि एक बहुत अच्छे रिटर्न्स हैं पिछले एक महीने के अंदर अंदर। तो ये आपको देख के चलना पड़ेगा कि आपका विजन कितना है, उस अकॉर्डिंग आप स्ट्रेटजीज यहाँ पे बना सकते हो। वहीं अगर हम बात करें पिछले छः महीने के बारे में, पचपन परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स आपको देखने को मिल रहे हैं, यानी कि छः महीने के अंदर अंदर पचपन से साठ परसेंट के रिटर्न आपको IRFC ने बना के दिए हैं, जो कि सबसे बड़ी कंप्लेन रहती थी इन्वेस्टर्स की कि उनमें अगर आप देखोगे कि IRFC में जो रिटर्न्स हैं वो नहीं बनते, लेकिन हाल फिलहाल में अब ये कंप्लेन जो है वो भी सॉल्व होते हुए नज़र आ रही है। आज अगर हम यहाँ पे देखें तो वॉल्यूम में थोड़ा सा चेंज देखने को मिला है, यानी कि आज का जो वॉल्यूम है वो आपको थोड़ा सा कम देखने को मिला in comparison to other days. यानी कि अगर आप देखोगे तो आज आठ करोड़ का वॉल्यूम है, कल आपको बारह करोड़ के आसपास नजर आता था, और एक हफ्ते का वॉल्यूम अगर हम यहाँ पे देखें अट्ठारह करोड़ के आसपास नजर आता है। यानी कि अगर आप देखोगे तो IRFC में आपको एक अच्छा खासा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है पिछले एक डेढ़ महीने से, लेकिन आज आपको जो वॉल्यूम है थोड़ा सा कम देखने को मिला है, इसीलिए फ्लक्चुएशन जो है वो भी देखने को नहीं मिली है, क्योंकि जितनी ज़्यादा ट्रेडिंग होगी शेयर में उतनी ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगी, इवन चाहे वो फिर अपसाइड हो या फिर डाउन साइड हो। अब यहाँ पे मैं एक रिपोर्ट आपको इंटरेस्टिंग सी रिपोर्ट दिखाता हूँ।
अब यहाँ पे देखो कि करीबन तीस हजार करोड़ की बैट लगाई है छह सेक्टर पे, और ये किसने लगाई है? ये है एफ I I, यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने करीबन करीबन तीस हजार करोड़ रुपए जो है वो निवेश करे हैं। यहाँ पे देखो तो बताया गया है कि जो एफ I I's आपको देखने को मिल रहे थे सेलर, वो अब कन्वर्ट होते हुए नजर आ रहे हैं बायर्स में। और अगर आप देखोगे नवंबर मंथ का जो डेटा निकल के आया है उसने बताया है कि करीबन करीबन जो ओवरऑल एफ I I's का इन्वेस्टमेंट है उनमें से अगर आप देखोगे तो चालीस परसेंट जो उनका इन्वेस्टमेंट है वो आपको इन पर्टिकुलर सेक्टर्स में देखने को मिल रहा है, जिनमें अगर आप देखो तो करीबन करीबन छत्तीस हजार दो सौ उनतालीस करोड़ आपको जो अमाउंट है वो इन्वेस्टमेंट होते हुए नजर आया है लास्ट मंथ में। और जिसमें से अगर आप देखो तीस हजार छः सौ बयासी करोड़ जो है वो केवल और केवल इन छह सेक्टर्स में देखने को मिल रहा है, जिसमें से अगर आप देखो पहला सेक्टर है फाइनेंशियल, फिर है एफ एम सी जी, फिर है ऑयल एंड गैस, फिर I T, फिर कंज्यूमर सर्विसेज एंड ऑटो। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो एन एस डी एल ने ये डेटा रिलीज किया है। उन्होंने बताया है कि करीबन करीबन जो अक्टूबर में बियरिश माहौल हो रहा था उसमें चौदह हज़ार दो सौ पाँच करोड़ का जो टोटल अमाउंट है वो उठाया गया है। पूरा अगर आप यहाँ पे कंपैरिजन देखना चाहते हो कि अक्टूबर और नवंबर में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं तो बताया गया है कि जो अक्टूबर में आपको पूरी तरीके से चीज़ें चेंज नज़र आती थी वो नवंबर में आपको यहाँ पे ड्रास्टिकली चेंज हुई है, जिसमें फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में बताया गया है, एफ एम सी जी के बारे में आप दोनों डेटा देख पा रहे होगे, oil gas and consumer fuels का भी डेटा यहाँ पे देख पा रहे होगे, जिसमें सबसे ज़्यादा जो शॉकिंग डेटा है वो फाइनेंशियल सर्विसेज का है। फिर IT का डेटा भी मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे चेंज हुआ है। कंज्यूमर सर्विसेज का आप यहाँ पे देखोगे, automobiles and auto components, metals and minings, तो ये आप यहाँ पे देख पा रहे होगे। ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी कि जिस तरीके से जो एफ I I जो पहले सेलर बने हुए थे वो अब कन्वर्ट होते हुए नजर आ रहे हैं बायर्स में, जिसका इंपैक्ट भी आपको शेयर मार्केट में नजर आता है। साथ के साथ केवल एफ I I की बाइंग की वजह से ये मूवमेंट नहीं है, रिटेल इन्वेस्टर्स भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हुए नजर आ रहे हैं अब इंडियन स्टॉक मार्केट में, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात नजर आती है। IRFC के बारे में हम यहाँ पे बात करें, कुछ अच्छी चीज़ें जो निकल के आती हैं वो ये है, करीबन चार से पाँच परसेंट का जो आपको डिविडेंड यील्ड मिल जाता है हर साल, यानी कि अगर शेयर आपको ज़ीरो परसेंट का रिटर्न देता है तो चार पाँच परसेंट के एनुअल रिटर्न आपको यहाँ पे डिविडेंड के थ्रू मिल जाते हैं। वहीं अगर हम बात करें तो over the last five years जो कंपनी ने प्रॉफिट ग्रोथ दिखाई है सी ए जी आर यानी कि कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट, वो पैंतालीस परसेंट से भी ज़्यादा है।
जो कि हर किसी कंपनी के लिए मेंटेन करने के लिए बहुत बड़ी बात रहती है। तो यहाँ पे IRFC वो करते हुए नजर आ रही है और डिविडेंड पे आउट आपको एक हेल्दी देखने को मिल रहा है। तो इसलिए मैंने टारगेट्स वगैरह जो हैं वो कल की वीडियो में आप बता दिए हैं ऑलरेडी आपको, वो आप जाके देख सकते हो कि शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हो तो कौन से टारगेट हैं, लॉन्ग टर्म के हिसाब से कौन से टारगेट हैं, प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, होल्ड करना चाहिए, वो सारी चीज़ें कल की मैंने वीडियो में बताई है, वो आप जाके देख सकते हो। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एक स्टॉक के बारे में जो कि यहाँ पे आपको बोनस देते हुए नजर आ रहा है। कंपनी का नाम निकल के आता है सार्थक इंडस्ट्रीज लिमिटेड। 176 के आसपास मार्केट में ये ट्रेड करते हुए नजर आता है। रिटर्न प्रोफाइल भी इसकी अच्छी नज़र आती है शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में। इसके फाइनेंशियल्स के बारे में बात करें तो कोई बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव तो नहीं है अगर हम इसकी प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें, लेकिन कंपनी जो है वो रेवेन्यू अच्छा खासा जनरेट कर रही है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो तीन साल में 2100% से ज़्यादा के रिटर्न है इस पर्टिकुलर स्टॉक के, और यहाँ पे वन रेशियो थ्री का जो बोनस है वो कंपनी दे रही है। और जो डेट यहाँ पे फिक्स करी है वो करी है 16 दिसंबर 2022, यानी कि 16 दिसंबर से पहले पहले अगर आप पोजीशन बना ले तो इस पर्टिकुलर स्टॉक में तो आपको वन रेशियो थ्री का जो बोनस है वो मिल जाएगा। अपने लास्ट स्टॉक के बारे में बात करें तो निकल के आता है राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड। 135 के आसपास शेयर आपको मार्केट में ट्रेड करते हुए नजर आ जाता है। कंपनी यहाँ पे आपको डुअल डिविडेंड देने वाली है, यानी कि एक तो एंटरिम और एक फाइनल, और जो एक्स डेट है दोनों की ही वो है 15 दिसंबर 2022। 15 दिसंबर से पहले पहले अगर आप पोजीशन बना लेते हो तो आपको एक रुपये साठ पैसे का एंटरिम डिविडेंड मिलेगा और ढाई रुपये का यहाँ पे आपको फाइनल डिविडेंड मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आप देख के चल सकते हो अगर आपको स्पेशली कॉर्पोरेट एक्शंस के लिए जाना है। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।